Welcome to exam Sahpathi. आज के इस घटना चक्र के मासिक समसामयिकी सार में हम लोग अपना monthlyCurrentAffairs कर रहे हैं अगस्त 2022 का, और ये हमारा दूसरा पार्ट है। अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है जिसमें हम लोग नियुक्तियाँ और महत्वपूर्ण पुरस्कारों के बारे में देखा था अगस्त माह के, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग खेल से संबंधित करंट अफेयर्स जो आपके अगस्त महीने के हैं, इसके अलावा भारत और विश्व में जो पहली बार चीज़ें हुई अगस्त महीने में, उसको देखेंगे। अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हैं तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा Telegram, Instagram और Facebook पर भी हमें आप Follow कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं भारत और विश्व में प्रथम बार जो चीज़ें हुई अगस्त महीने में। सस्ती और सुरक्षित ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? ठीक है, तो सस्ती और सुरक्षित ये आपकी ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा है, ठीक है ना। तो ऑनलाइन आपकी सरकारी ई टैक्सी सेवा कौन स्टार्ट कर रहा है? तो ये है आपका केरल राज्य। और इस सेवा का क्या नाम है? तो इसका नाम है केरल साबरी ई टैक्सी, ठीक है। तो केरल साबरी ई टैक्सी नाम से सरकारी ई टैक्सी सेवा किसने शुरू की? तो ये केरल राज्य ने स्टार्ट की है। ओके, अगला हमारा है पाकिस्तान में प्रथम हिंदू महिला डीएसपी कौन बनी है? तो पाकिस्तान में जो प्रथम हिंदू महिला डीएसपी बनी है वो बनी है आपकी मनीषा रोपेटा, ठीक है। अगला हमारा है किस राज्य में स्थित ओमकारेश्वर बांध पर दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट और इसकी क्षमता कितनी होगी? 600 मेगावाट की, ये बनाया जा रहा है। तो ओमकारेश्वर बांध आपके मध्य प्रदेश में है, ठीक है ना। तो ये खंडवा मध्य प्रदेश में बनाया जा रहा है दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट, ठीक है, ओमकारेश्वर बांध पर। कहाँ पे? खंडवा मध्य प्रदेश में। क्षमता कितनी है इसकी ये भी आपसे पूछा जा सकता है, तो 600 मेगावाट इसकी क्षमता है। 600 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर कौन से बन, कौन बन गए हैं? तो टी ट्वेंटी मैच आपकी है, ठीक है ना, आपके 20 ओवर के जो मैच होते हैं, तो 600 टी ट्वेंटी मैच किसने खेल लिया है? दुनिया के पहले क्रिकेटर बन गए हैं कीरेन पोलार्ड, जो कि किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये हैं वेस्ट इंडीज़ के खिलाड़ी। ओके, अगला हमारा है भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड मानव कार्निया कहाँ पर विकसित किया गया? तो पहला थ्री डी प्रिंटेड मानव कार्निया विकसित किया गया कहाँ पे? तो ये हैदराबाद में विकसित किया गया है, ठीक है। भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड मानव कार्निया, कार्निया किस शरीर के किस अंग का भाग होता है? अगर आपको पता हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। द्विसंयोजक मॉडर्न कोविड बूस्टर टीकाकरण को मंजूरी देने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बन गया है? तो द्विसंयोजक मॉडर्न कोविड बूस्टर टीकाकरण को मंजूरी देने वाला ये विश्व का पहला कौन सा देश है? तो ये है आपका ब्रिटेन देश, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है भारत की पहली खारे पानी से रोशन होने वाली लालटेन, यानी कि खारे पानी से जलने वाली लालटेन का जो है क्या नाम रखा गया है? तो ये आपकी इसका नाम रखा गया है रोशनी, ठीक है ना। और ये भारत की पहली खारे पानी से रोशन होने वाली क्या होगी? लालटेन होगी। और इस लालटेन में एलईडी बल्ब को जलाने के लिए समुद्र के पानी का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। तो इसीलिए ये आपका खारे पानी से रोशन होने वाली लालटेन है, नाम क्या है? रोशनी।
केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहाँ पर भारत की पहली electric double decker air conditioner bus को हरी झंडी दिखाई है? तो ये भारत की पहली electric double decker air conditioner bus है, ठीक है, तो इलेक्ट्रिक है, याद रखना। ये कहाँ पे स्टार्ट की गई? तो ये स्टार्ट की गई है मुंबई में। हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो आपको आपको पहले से पता है कि हर घर जल वाला राज्य कौन सा था, तो ये आपका गोवा था। अब इसको सर्टिफिकेट यानी कि प्रमाणित कर दिया गया है, ठीक है, भारत सरकार से। तो ये आप याद रखेंगे, ये गोवा है आपका हर घर जल प्रमाणित होने वाला आपका भारत का पहला राज्य। नेक्स्ट हमारा है मासिक धर्म संबंधी उत्पाद, यानी कि जो आपके पीरियड्स में जो प्रोडक्ट्स यूज होते हैं उनको मुफ्त में देने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बन गया है? तो स्कॉटलैंड में एक कानून पारित किया गया है जिसमें ये कहा गया है कि अब जो आपके पीरियड से संबंधित जो भी आपके प्रोडक्ट्स होंगे उनको सरकार मुफ्त में उपलब्ध कराएगी, ठीक है। European club tournament UEFA champions league खेलने वाली भारत की पहली, पहली भारतीय फुटबॉलर कौन बन गई है? तो पहली भारतीय फुटबॉलर जिन्होंने आपका European club tournament UEFA champions league खेला है वो कौन बन गई हैं? तो वो हैं आपकी मनीषा कल्याण, ठीक है ना, ये आपकी भारतीय फुटबॉलर हैं और जिन्होंने पहली बार जो है यूरोपियन क्लब टूर्नामेंट में कोई भारतीय ने क्या किया है, पदार्पण किया है। भारतीय रेलवे की सबसे लंबी मालगाड़ी कौन बन गई है जिसका हाल ही में संचालन किया गया? तो सबसे लंबी जो आपकी मालगाड़ी बन गई है वो पहले वासुकी थी, लेकिन अब जो नई आपकी बनी है वो है आपकी सुपर वासुकी, ठीक है। तो सुपर वासुकी भारत की सबसे लंबी मालगाड़ी है, ठीक है ना, रेलवे मालगाड़ी है, भारतीय रेलवे की सबसे लंबी मालगाड़ी क्या नाम है? सुपर वासुकी। भारत का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला कौन सा बन गया है? तो ये भारत का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला है जो कि है आपका मंडला, और ये कहाँ पे है? तो मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है। मंडला मध्य प्रदेश में अभी आपने देखा था कि 600 मेगावाट का सौर ऊर्जा पावर प्लांट ओमकारेश्वर बांध पे बनाया जा रहा है, ठीक। अगला हमारा है वो खंडवा मध्य प्रदेश था, ओके। भारत की पहली एजुकेशनल टाउनशिप किस राज्य में बनाई जाएगी? तो पहली एजुकेशनल टाउनशिप आपकी बनाई जाएगी कहाँ पे? तो ये उत्तर प्रदेश में बनाया जाएगा। भारत की पहली एजुकेशनल टाउनशिप जहाँ पे शिक्षा से संबंधित सारी चीज़ें एक ही जगह पे उपलब्ध होंगी। भारत का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क कहाँ पर बनाया जाएगा? तो अब तक जो है डे सफारी तो कई थी, ठीक है ना, लेकिन पहली बार नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क कहाँ पे बनाया जा रहा है? तो ये लखनऊ में बनाया जा रहा है। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश के लखनऊ में, ठीक है। लखनऊ क्या है? उत्तर प्रदेश की राजधानी है।
तो भारत का पहला नाइट सफारी कहाँ पे? लखनऊ, उत्तर प्रदेश में। अगला हमारा है हाइड्रोजन ट्रेन की पहली रेल सेवा किस देश में शुरू की गई? तो पहली रेल सेवा आपकी ऑफिशियली रूप से अभी स्टार्ट कर दी गई कहाँ पे? जर्मनी में, ठीक है ना, अगस्त के महीने में। थ्री प्रिंटिंग तकनीक से निर्मित भारत का पहला डाकघर कहाँ पर निर्मित किया जाएगा? तो थ्री प्रिंटिंग से आपका निर्मित होने वाला भारत का पहला डाकघर ये बनाया जाएगा कहाँ पे? तो ये बनाया जाएगा बेंगलुरु, कर्नाटक में। अभी कुछ देर पहले आपको बताया गया था कि थ्री प्रिंटिंग तकनीक से कार्निया का निर्माण कहाँ पे किया गया, तो अगर आपको याद हो तो कार्निया का निर्माण आप बताएंगे कहाँ पर किया गया, ठीक है ना। तो पहला डाकघर कहाँ पे स्थापित होगा थ्री प्रिंटिंग टेक्निक से जो बनेगा वो बनेगा आपके बेंगलुरु, कर्नाटक में। नेक्स्ट हमारा है भारत का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक वैदिक तारामंडल मंदिर 2024 में कहाँ पर खोला जाएगा? तो ये आपका 2024 में ओपन किया जाएगा, ठीक है ना। तो ये पश्चिम बंगाल के नदिया ज़िले में है, ठीक है, नदिया ज़िले में, पश्चिम बंगाल के नदिया ज़िले में, जो कि आपका इस्कॉन का मुख्यालय भी है, ठीक है। वैदिक तारामंडल का मंदिर विश्व का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक हो जाएगा ये, ठीक है ना, जो आपका कंबोडिया है उससे भी बड़ा। नेक्स्ट हमारा है पायलटों को प्रशिक्षित करने के लिए सी ए ई की कृत्रिम बुद्धि संचालित प्रशिक्षण प्रणाली का उपयोग करने वाली पहली एयरलाइन कौन बन गई है? तो कृत्रिम बुद्धि संचालित प्रशिक्षण प्रणाली उपयोग करने वाली जो पहली एयरलाइन बन गई है पायलटों को प्रशिक्षित करने के लिए वो है आपकी एयर एशिया इंडिया, ठीक है। दक्षिण कोरिया ने दुनिया की सबसे कम प्रजनन दर का अपना ही रिकॉर्ड फिर से तोड़ दिया गया है। तो याद रखना कि दुनिया में सबसे कम प्रजनन दर कहाँ पे है, तो ये आपके दक्षिण कोरिया में है। इसके पहले भी जो है दक्षिण कोरिया में ही थी, अब जो है जो नई रिपोर्ट आई है उसमें जो है दुनिया के सबसे कम प्रजनन दर का रिकॉर्ड इसने खुद से ही तोड़ दिया है, ठीक है। यानी कि पिछली बार से भी कम जो है प्रजनन दर इसने रिकॉर्ड यहाँ पे रिकॉर्ड की गई है। अब देखते हैं खेल से संबंधित महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को, ठीक है। महिला यूरोपियन चैंपियनशिप फुटबॉल प्रतियोगिता 2022 का खिताब किसने जीत लिया है? तो महिलाओं की जो आपका यूरोपियन चैंपियनशिप फुटबॉल प्रतियोगिता हुई इसको जीता है किसने? तो इसको जीता है इंग्लैंड ने। और उपविजेता कौन रहा? तो उपविजेता रहा आपका जर्मनी। ओके, नेक्स्ट है हमारा केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने कहाँ पर चौथे ओएनजीसी पैरा खेल 2022 का उद्घाटन किया? तो ओएनजीसी के पैरा खेल 2022 का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तो ये किया गया त्यागराज स्टेडियम नई दिल्ली में। इसमें पहले जो है केवल ओएनजीसी के पैरा खिलाड़ी ही खेलते थे, लेकिन अब सभी सार्वजनिक उपक्रम के खिलाड़ी इसमें भाग लेते हैं, ठीक है। तो ओएनजीसी पैरा खेल 2022 का उद्घाटन कहाँ पे हुआ? त्यागराज स्टेडियम नई दिल्ली में। अगला हमारा है कोलंबिया में आयोजित विश्व अंडर 20 एथलेटिक्स चैंपियनशिप में दो मेडल जीतने वाली पहली भारतीय कौन बन गई हैं? तो ये बन गई हैं आपकी रूपल चौधरी। और ये कहाँ से संबंधित हैं? तो ये मेरठ उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं। इन्होंने अंडर 20 एथलेटिक्स चैंपियनशिप में दो मेडल जीत लिए हैं, ठीक है ना। और ये आपका अंडर 20 एथलेटिक्स चैंपियनशिप कहाँ पे हो रहा था? तो ये कोलंबिया में आयोजित किया जा रहा था।
चौथी under twenty South Asian football federation यानी कि सैफ अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप 2022 का खिताब जो है बांग्लादेश को हरा करके लगातार दूसरी बार किसने जीत लिया? तो याद रखना कि भारत ने जीत लिया है आपका अंडर ट्वेंटी आपका साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन का जो चैंपियनशिप हो रहा था उसको, ठीक है ना। तो South Asian football federation championship जो आपका अंडर ट्वेंटी के थी, चौथी इसका संस्करण था, चौथा संस्करण, और इसमें भारत ने बांग्लादेश को हराया है और लगातार दूसरी बार भारत ये खिताब जीत गया है, सैफ अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप 2022। शतरंज खिलाड़ी वी प्रणय रोमानिया में एक टूर्नामेंट जीतकर भारत के पचहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। तो भारत के पचहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बन गए, ये आप याद रखना, इनका नाम क्या है, वी प्रणय इनका नाम है और ये भारत के पचहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। उज़्बेकिस्तान की टीम ने चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड में ओपन सेक्शन में स्वर्ण पदक जीता। तो चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड कहाँ पे हो रहा था? तो ये हो रहा था आपके चेन्नई में, ठीक है ना। इसके अलावा आपको बताया गया था कि इसका जो आपका शुभंकर है उसका क्या नाम है, तो उसका नाम है आपका थम्बी, ठीक है। तो चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड के शुभंकर का क्या नाम था, थम्बी था। और अभी जो है इसमें स्वर्ण पदक किसने जीता ओपन सेक्शन में, तो ये जीता उज़्बेकिस्तान में। आर्मेनिया की टीम ने रजत पदक और भारत टू, भारत टू जो टीम है ये पुरुषों की टीम थी जिसने जो है कांस्य पदक जीता, और भारत वन टीम जो महिलाओं की थी उसने भी कांस्य पदक जीता, ठीक है ना। तो याद रखना कि भारत की जो है पुरुष और महिला दोनों टीमों ने क्या जीता है, कांस्य पदक जीता है चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड में, ठीक। और जो आपका महिला वर्ग था उसमें यूक्रेन ने स्वर्ण पदक जीता, जबकि पुरुषों के वर्ग में उज़्बेकिस्तान ने स्वर्ण पदक जीता है, ठीक। तो ये आप याद रखना कि भारत की महिला और पुरुष दोनों टीमों ने क्या जीता था, कांस्य पदक जीता था। महिलाओं की इंडर इंडियन प्रीमियर लीग का पहला संस्करण मार्च 2023 में आयोजित किया जाएगा। तो जिस तरह से आपका पुरुषों का आईपीएल होता है उसी तरह से अब महिलाओं का भी आईपीएल होगा, और इसमें संभवतः जो आपका 2023 में होने वाला है उसमें पाँच टीमें हिस्सा लेने वाली हैं, ठीक है। तो ये इसका आयोजन कब होगा, तो इसका आयोजन मार्च 2023 में किया जाना है। तो मार्च 2023 में जो है आपका महिलाओं की आईपीएल स्टार्ट की जाएगी। ईरान के तेहरान में आयोजित चौदहवीं अंडर 18 एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप, तो ये आपका अंडर 18 एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप है। इसमें जो है दक्षिण कोरिया को हरा करके कांस्य पदक पर किसने कब्जा किया, तो भारत ने जो है कांस्य पदक जीता है, ठीक है ना। और इसके लिए किसको हराया है, दक्षिण कोरिया को। ये क्या था आपका under 18 Asian volleyball championship. Neeraj Chopra Lausanne diamond league 2022 में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। तो याद रखना कि जो आपका डायमंड लीग प्रतियोगिता होती है 2022 की, इसमें जो है स्वर्ण पदक किसने जीत लिया, तो वो जीत लिया है आपके नीरज चोपड़ा ने। ओके, नेक्स्ट हमारा है करीम बेंजेमा और एलेक्सिया पुटेलस ने यूरोपीय फुटबॉल महासंघ के वर्ष के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार जीता। तो यूरोपियन फुटबॉल महासंघ के वर्ष के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी कौन चुने गए? वो चुने गए करीम बेंजेमा और एलेक्सिया पुटेलस। बी डब्ल्यू एफ विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में सात्विक और चिराग की भारतीय पुरुष युगल जोड़ी ने कांस्य पदक जीता है। तो ये आपका इंपॉर्टेंट हो जाएगा ज़रूर, इसको याद रखिएगा कि आपका वर्ल्ड, आपका बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन में की जो आपकी विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप हो रही है उसमें जो है भारत ने युगल जो है खिताब में क्या भी जीता है, कांस्य पदक जीता है। और कौन-कौन से हैं इसमें शामिल खिलाड़ी? तो सात्विक हैं और कौन है, चिराग है, ठीक है। और अगर आपसे पूछा जाए कि इसमें पुरुष एकल का खिताब किसने जीता, तो पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है विक्टर एक्सेल्सन ने, ठीक है। तो बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप 2022 में पुरुष एकल का खिताब विक्टर एक्सेल्सन ने जीत लिया। जबकि आपके भारत से कौन जीता है, तो भारत की पुरुष युगल जोड़ी सात्विक और चिराग की जोड़ी ने कांस्य पदक जीता है। ओके, नेक्स्ट हमारा है क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में भारत के लिए 100 मैच खेलने वाले पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो क्रिकेट के तीनों प्रारूप जो आपका टेस्ट, वनडे और टी ट्वेंटी है, इसमें जो है 100 मैच खेलने वाले भारत के जो पहले बल्लेबाज बन गए हैं वो हैं आपके विराट कोहली। इसके अलावा रोहित शर्मा के नाम भी एक उपलब्धि हासिल हुई है। रोहित शर्मा टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। और दूसरे नंबर पे आप कौन आ गए हैं, तो जो आपके गप्टिल हैं, ठीक है ना। तो गप्टिल जो हैं आपके, ये किस नंबर पे आ गए हैं, तो ये आपके दूसरे नंबर पे आ गए हैं, ठीक है। रोहित शर्मा टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा है इंग्लैंड के जेम्स एंडरसन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 950 विकेट पूरे करने वाले पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं। ये भी आप याद रखना कि जो जेम्स एंडरसन है इन्होंने 950 विकेट पूरे किए और ये तेज गेंदबाज बन गए हैं। जबकि स्पिनर गेंदबाज कौन है, तो वो आपके मुथैया मुरलीधरन हैं। अगला है हमारा, किस राज्य में राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेल की शुरुआत की गई? तो ये स्टार्ट किया गया है आपका ग्रामीण ओलंपिक खेल, ये ग्रामीण ओलंपिक खेल है, याद रखना, भारत में स्टार्ट किया गया राजस्थान राज्य में और इसमें कुल छः खेलों को शामिल किया गया है, ठीक है ना। तो राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेल किस राज्य में स्टार्ट किया गया, तो ये स्टार्ट किया गया राजस्थान में। तो ये हमारे महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स थे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे लगे होंगे, तो आप अपने दोस्तों तक इसको ज़रूर शेयर कर दिया कीजिए, ठीक है। शेयर आप ज़रूर कर दिया कीजिए, वीडियो को आप लाइक कर देंगे। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगर आप यहाँ तक देख रहे हैं। ओके।